दोस्तों जस्ट अभी एक घंटा पहले Indian Oil कॉरपोरेशन की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई और इसी के साथ में दो डिविडेंड अनाउंसमेंट्स को भी कवर करूंगा। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं दोस्तों, सबसे पहले Indian Oil कॉरपोरेशन की बड़ी अपडेट की बात कर लेते हैं, उसके बाद में डिविडेंड अनाउंसमेंट्स को कवर करेंगे। तो जस्ट अभी एक घंटा पहले Indian Oil कॉरपोरेशन की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली आईओसीएल के बोर्ड ने यहाँ पे 1660 करोड़ रुपीस का एक इन्वेस्टमेंट अप्रूव किया है। अगर थोड़ा डिटेल के अंदर मैं आपको बताऊं तो एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड और Indian Oil कॉरपोरेशन लिमिटेड दोनों कंपनीज मिलकर के एक जॉइंट वेंचर करना चाह रही हैं एंड इसी जॉइंट वेंचर के अंदर में Indian Oil कॉरपोरेशन यहाँ पे 1660 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करेगा एंड इसके बदले में Indian Oil कॉरपोरेशन को जो है इस जॉइंट वेंचर का 50% स्टेक मिलेगा। मतलब आने वाले टाइम में एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी और Indian Oil कॉरपोरेशन के जॉइंट वेंचर से जितनी भी इनकम या जितना भी प्रॉफिट आता है उसका डायरेक्टली 50% हिस्सा यहाँ पे Indian Oil कॉरपोरेशन को मिल जाएगा। एंड इस जॉइंट वेंचर को करने का जो सबसे बड़ा रीजन है वो ये है कि ऑलरेडी Indian Oil कॉरपोरेशन जो है पास्ट के अंदर में काफी बड़े बड़े कमिटमेंट्स यहाँ पे कर चुका है रेन्यूएबल एनर्जी इनिशिएटिव्स को लेकर के एंड उसी को फुलफिल करने के लिए अब Indian Oil कॉरपोरेशन जो है एनटीपीसी की सब्सिडरी कंपनी जो कि एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड है उसके साथ में जॉइंट वेंचर कर रहा है, ताकि आने वाले टाइम में ये दोनों कंपनीज मिल करके नए प्रोजेक्ट्स यहाँ पे कर पाएं और साथ ही साथ में एक नया energy based power project system बना पाएं। और इसके साथ साथ ये दोनों कंपनी स्पेशली फोकस करेंगी सोलर पावर प्रोजेक्ट्स के ऊपर में और साथ ही साथ में विंड टेक्नोलॉजी के ऊपर में। बेसिकली दोनों कंपनीज का मोटिव यही रहेगा कि जितने भी सेक्टर्स हैं उन सबको यूज करने के बाद में एक अच्छा खासा रिन्यूएबल एनर्जी का सोर्स बन जाए। अब बेशक चाहे वो विंड एनर्जी सेक्टर हो, चाहे वो सोलर एनर्जी सेक्टर हो या फिर बैटरी एनर्जी सेक्टर हो। तो कुछ इसी प्रकार ये दोनों कंपनीज अब एक जॉइंट वेंचर करने जा रही हैं जो कि Indian Oil कॉरपोरेशन के लिए काफी बड़ी आप कह सकते हो अचीवमेंट है। एंड आने वाले टाइम में जैसे जैसे ये जॉइंट वेंचर ग्रो करेगा Indian Oil कॉरपोरेशन को यहाँ से काफी अच्छा खासा बेनिफिट मिलने वाला है। एंड इसी चलते Indian Oil कॉरपोरेशन के बोर्ड ने यहाँ पे इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट अप्रूव किया है एंड ये काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही थी Indian Oil कॉरपोरेशन की तरफ से और साथ ही साथ में एनटीपीसी के लिए भी कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव अपडेट है। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं डिविडेंड अनाउंसमेंट्स की। तो पहली कंपनी का नाम है आनंद राठी वेल्थ लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 1915 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो कंपनी ने ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर को रख दी है। तो अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है हेरिटेज फूड्स लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 229 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है एटीन्थ ऑफ अक्टूबर को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है।
अब हेरिटेज फूड्स अगर अपनी डिविडेंड हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली काफ़ी अच्छा डिविडेंड अनाउंस करता है और साथ ही साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ग्रोथ रिपोर्ट करता है तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है। तो ज़रूर से हेरिटेज फूड्स के स्टॉक को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही बड़ी अपडेट निकल के आ रही थी Indian Oil कॉर्पोरेशन की तरफ से और साथ ही साथ में दो डिविडेंड अनाउंसमेंट्स को मैंने कवर किया। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट और स्टॉक से रिलेटेड अपडेट्स देखने को मिलते रहेंगे। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.